इंदौर जिले के समस्त परियोजना अधिकारी, विकासखंड महिला सशक्तिकरण अधिकारी, पर्यवेक्षक, संविदा पर्यवेक्षक द्वारा मुख्यमंत्री के नाम एसडीएम पवन जैन और अभय बेडेकर को ज्ञापन सौंपा है। देश में महिला बाल विकास विभाग की योजनाओं में प्रदेश को पहचान दिलाने वाला अमला वेतनमान में देश में अंतिम स्थान पर है। कार्य की दृष्टि से 24 घंटे काम करने वाले अधिकारी और कर्मचारी विभाग के हैं। संपूर्ण कोरोना काल में नहीं इस संवर्ग में अपनी जान को जोखिम में डालकर यह कार्य किया है। कई अधिकारी और कर्मचारी कोरोना की ड्यूटी के दौरान शहीद भी हुए। सोमवार को अपनी लंबित मांगों को लेकर महिला एवं बाल विकास परियोजना अधिकारियों ने मुख्यमंत्री के नाम एक ज्ञापन सौंपा। इंदौर जिले के समस्त परियोजना अधिकारी, विकासखंड महिला सशक्तिकरण अधिकारी, पर्यवेक्षक, संविदा पर्यवेक्षक द्वारा माननीय मुख्यमंत्री के नाम एक ज्ञापन सोमवार को एडीएम पवन जैन और श्री अभय बेडेकर को सौंपा गया। दरअसल महिला बाल विकास का अमला विगत 25 वर्षों से मात्र आश्वासन पर कार्य कर रहा है। पूर्व में मंत्री और मुख्य सचिव द्वारा सदैव यह कहा गया कि आप काम करिए और हम आपकी मांग पूरी करेंगे, किंतु अभी तक पूरी नहीं हुई है। बेटमा से राजेंद्र सूर्यवंशी की रिपोर्ट।
आप कलेक्टर ऑफिस में पर्यवेक्षक के जिले के इकट्ठा हुए हैं, किस पर्पज हुए और क्या आपने ज्ञापन दिया गया है यहाँ पर?
विगत 20 वर्षों से भी अधिक हमारी मांगों को लेकर जो सरकार द्वारा केवल आश्वासन दिए जा रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पर CDPO संघ पूरा, BWO supervisor और संविदा सुपरवाइज़र, हम सभी लोग हड़ताल पर हैं। अनिश्चितकालीन हड़ताल रहेगी हमारी जब तक हमारी मांगें मान नहीं ली जाती। उसमें CDPO supervisor की वेतन विसंगति से लेकर परिवीक्षा अवधि नहीं हटना, 2014 के भर्ती के बाद में आज दिनांक तक परिवीक्षा अवधि नहीं हटी है हम लोगों की। साथ में न ही उनके प्रमोशन चैनल हो पाए। जो लोग आज से 25 साल पहले CDPO थे वो आज तक CDPO ही बने हुए हैं। इन सब मांगों को लेकर हम लोग अनिश्चितकालीन काम बंद हड़ताल कर रहे हैं।
आपकी मांगे अगर नहीं मानी जाती तो आप किस हद तक हड़ताल को अंजाम देंगे?
अभी वर्तमान में हम लोग काम बंद करेंगे अपना, और उसके बाद प्रयास करेंगे कि हम लोग से चर्चा करके हमारी मांगें मानी जाएं। उसके बाद हम आगे की रणनीति तय करेंगे अपनी।
अभी क्या आश्वासन दिया गया?
अभी हम लोगों ने ज्ञापन दिया है ADM sir को माननीय मुख्यमंत्री महोदय के नाम पर। तो अभी तो केवल हमारा ज्ञापन स्वीकार किया गया, अभी कोई आश्वासन नहीं मिला है हम लोगों
आपका परिचय।
को। मैं CDPO हूँ देपालपुर 1 से परियोजना।
क्योंकि जितने भी शासन के निर्देश हैं आंगनवाड़ी लेवल पे जो भी काम करवाना है, जो जानकारी देना है, जितनी योजनाओं को संचालित करना है, वो सुपरवाइज़र और CDPO के माध्यम से ही वहाँ तक पहुँचाई जाती है। हम लोग निरीक्षण करते तो आंगनवाड़ी चल रही नहीं चल रही, एक निगरानी जो हमारे द्वारा की जाती वो नहीं होगी तो संभवतः इससे है कि फ़र्क पड़ेगा आंगनवाड़ी संचालन में।
किन किन लोगों को इस हड़ताल से फर्क पड़ना है?
शासन आंगन महिला बाल विकास से रिलेटेड अगर आंगनवाड़ी के सारे काम प्रभावित होंगे तो विभाग को इससे फ़र्क ज़रूर पड़ेगा।
तो ये आप तक कब तक हड़ताल जारी रखने हैं?
जब तक हमारी मांगों को पूर्ण न किया जाए तब तक हम लोग अनिश्चितकालीन।
अभी आपने ज्ञापन दिया है, इसमें कुछ आश्वासन दिया गया है?
अभी इसे 5 ज्ञापन ही दिया गया है, तो इसके आगे जो संघ द्वारा रणनीति तय की जाएगी उस हिसाब से काम करेंगे आगे। मैं सुनीता गोखले, देपालपुर परियोजना से सुपरवाइज़र।
आज जो ज्ञापन दिया गया है, किस तरीके का ज्ञापन दिया गया है और क्या मांगे रखी गई हैं आपके द्वारा?
आज के ज्ञापन के संबंध में मैं बताना चाहूँगा कि मध्यप्रदेश महिला बाल विकास का ऐसा काम कर रहा है हमला, जिसमें प्रदेश की अनेक योजनाओं में प्रदेश प्रथम आता है और जिसका पूरा श्रेय हमारी सुपरवाइजर्स, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, आंगनवाड़ी सहायिका सबका रहता है। लेकिन पिछले लंबे समय से लगभग 25 साल हो गए, राजपत्रित श्रेणी में जो सेकंड क्लास राजपत्रित हैं उनमें सबसे कम ग्रेड पे CDPO की है, जो सबसे ज़्यादा काम करते हैं। इसकी सेकंड कड़ी में जो हमारी सुपरवाइजर्स आती हैं वो भी अन्य की तुलना में जहां लोगों को 3200 मिल रहा है, 3600 मिल रहा है, वो केवल 2400 पे हैं। 14 साल से अधिक जो संविदा सुपरवाइजर है उनको नियमित नहीं किया गया। ऐसे बहुत सारे मुद्दे थे, लेकिन इन मुख्य मुद्दों को लेकर हम लोग अनिश्चितकालीन काम बंद हड़ताल पर हैं और हमारी अपेक्षा है कि शासन इसको जल्दी संज्ञान में ले और उस पर कार्रवाई करे।
आपका परिचय।
मैं रवि शर्मा हूँ, CDPO union मध्यप्रदेश का उपाध्यक्ष।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news। हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।